हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class six to twelfth. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का गोल्ड सब्सक्रिप्शन या प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics Subject के साथ, जो हमारे विज्ञान का ही एक हिस्सा है, और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे Chapter नंबर 11 कार्य तथा ऊर्जा की। आज हम इस सेशन में देखेंगे कि इस Chapter से रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनके बारे में हमें इस Chapter के अंदर पढ़ना है। आखिर ये दो वर्ड जो मुझे दिख रहा है, कार्य और ऊर्जा, इसके बारे में तो हम काफी समय से सुनते आ रहे हैं कि भाई अगर मैंने कोई एक्टिविटी परफॉर्म करी उसको कार्य कहते हैं, और मैं कुछ भी एक्टिविटी करूंगा तो मेरे को energy चाहिए, विदाउट energy मैं कुछ कर ही नहीं सकता, विदाउट ऊर्जा मैं कुछ नहीं कर सकता। तो आखिर कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो हमारे इस एक्टिविटी को करने में मदद कर रहे थे, कौन सी कौन से प्रकार की ऊर्जाएं हैं जो हमें मदद कर रही हैं और किस प्रकार के कार्य होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, हम इसको देखते हैं कौन-कौन से टॉपिक्स हमें देखने हैं भाई। तो सबसे फर्स्ट तो इसमें देखना होगा हमें कार्य इटसेल्फ, मतलब कार्य को ही हमें सबसे पहले तो देखना है कि ये होता क्या है। हमने तो ऐसा सुना है कि भाई जनरली ऐसा कुछ कि कोई चीज यहां से उठा करके वहां लेकर के गए, इसको कार्य कह देते हैं। लेकिन कई बार को साइंटिफिकली लैंग्वेज में कहते हैं कि किसी चीज को यहां से उठा के ले गए, वापस उठा के ले आके वहीं रख दिया, तो बोले कोई कार्य नहीं हुआ। ऐसा भी कहते हैं कि हम जैसे अपने स्कूल बैग ऐसे टांगे और चुपचाप खड़े हैं, कहीं नहीं चल फिर रहे, तो ये कहते हैं कि भाई जीरो कार्य हुआ, कुछ कार्य ही नहीं किया आपने। लेकिन हमें पता चलता है हमने अपने पीठ पे वो बैग टांगा है और खड़े हैं, तो हम तो थक जाते हैं भाई थोड़ी देर में, ठीक है ना। तो फिर हमारी तो energy लॉस हो रही है, लेकिन कह रहे हैं कि कार्य ही नहीं हुआ। तो आखिर इसके पीछे क्या लॉजिक है, इन सभी चीजों को हम डिस्कस करेंगे कार्य में, जहां पे हम देखेंगे कार्य की डेफिनेशन को, इसकी परिभाषा को, इसके प्रकार को देखेंगे कि भाई कितने प्रकार के कार्य होते हैं। पॉजिटिव कार्य होता है, नेगेटिव कार्य होता है, जीरो कार्य होता है, आखिर इनके क्या अंतर है। कोई कार्य नेगेटिव कैसे हो सकता है? मैंने काम किया, मैंने ऊर्जा खर्च करी और आप कह रहे भैया नेगेटिव कार्य, ये तो बड़ा अजीब सा लग रहा है ना कुछ। लेकिन हम इसमें देखेंगे कि साइंटिफिक लैंग्वेज में कार्य अलग चीज है और फिजिकली जो हम समझते हैं कॉमन अपने लैंग्वेज में, वो कार्य अलग प्रकार से ट्रीट होती है। क्या डिफरेंसेस है इस Chapter में हम ये सॉल्व करेंगे भाई। आगे हम डिस्कस करेंगे कि उस कार्य को करने के लिए हमें खर्च करनी पड़ती है ऊर्जा। हम खाना खाते हैं, हम फूड इंटेक लेते हैं, जिसके कारण हमें मिलती है ऊर्जा और हम उसी का रूपांतरण करते हैं। ऊर्जा का ही एक से दूसरे रूप में रूपांतरण जब जब होता है उसी को कार्य कहते हैं भाई।
अब ये तो हमारी बात हो गई, हमने तो ऐसा भी सुना है मशीनरीज भी कार्य करती हैं, व्हीकल्स में हम पेट्रोल डालते हैं उसकी वजह से वो गाड़ी चलती है, तो भाई वो भी कार्य कर रही है। तो घोड़ा खींच रहा है किसी चीज को, वो भी कार्य कर रहा है। तो आखिर क्या डिफरेंसेस है, उसमें क्या अंतर है, हम जो कार्य करें उसमें क्या अंतर है। तो भाई इन दोनों जगहों पे बारी आएगी कि energy, हमारे अंदर अलग तरीके की energy, उसमें अलग तरीके की energy. हम कई बार को ऐसा देखते हैं कि एक बॉल को यहां रखा हुआ है तो भाई इसके अंदर भी energy है, मैं छोड़ता हूं तो नीचे गिरने लगती है, तो क्यों गिर रही है? Energy है तभी तो। तो इसमें कौन सी energy है? अर्थात हम पढ़ेंगे ऊर्जा के रूप को कि भाई ऊर्जा कितने प्रकार के होते हैं, कौन कौन से रूप होते हैं ऊर्जा के। तो हम पाएंगे कि ऊर्जा जो होती है वो दो तरीके की हमें यहां पर डिस्कस करना है इस चैप्टर के अकॉर्डिंगली। हमें यह तो पता ऊर्जा बहुत सारे रूपों में पाई जाती है, लेकिन हमें जो यहां पे पढ़ना है वो सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है हमें मैकेनिकल energy के बारे में। हमें बाकी किसी energy के बारे में इस चैप्टर में डिस्कस नहीं करना। बट हमें पता है कि बहुत सारे टाइप की energy होती है, लेकिन अब जो ये मैकेनिकल energy है ये दो तरीके की energy से मिलकर के बनी है। कौन कौन सी भाई? तो एक गतिज और एक स्थितिज। अच्छा, नाम से ही क्लियर है इसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे। कोई चीज चल रही है, गति कर रही है, तो भाई गतिज ऊर्जा। भाई उसके अंदर जो ऊर्जा निहित है जिसके कारण वो गति कर रही है, तो वो गतिज ऊर्जा है। और अगर कोई वस्तु है वो अपनी पोजीशन के कारण, अपनी स्थिति के कारण उसके अंदर जो energy स्टोर्ड होगी उसको स्थितिज ऊर्जा कहेंगे। एग्जाम्पल के लिए बात कर लें तो एक स्प्रिंग को आप ऐसा खींच करके रखें तो ये तो रुका हुआ है, लेकिन जैसे ही छोड़ते हैं वो सट से अपने पास आ जाता है भाई। इसका मतलब क्या होता है कि उसके अंदर कोई ऊर्जा तो थी जिसने उसको गति करवा दिया। या यूं कहूं, जो अभी जस्ट डिस्कस किया था हमने, एक बॉल को इतने हाइट पे ऐसा पकड़ा हुआ है, छोड़ दिया, छोड़ते के साथ ही वो नीचे गिरने लगती है। तो इसका क्या तात्पर्य है भाई? अगर उसी बॉल को थोड़ा और ऊपर ले जा करके छोड़ूंगा तो फिर मैं देखता हूं तेजी से गिरता है। तो आखिर ये क्यों होता है कि भाई वो तेजी से क्यों गिर रहा है? ठीक है, इसके साथ ही साथ क्या ऐसा होगा कि उस बॉल को यहां से गिराऊं तो अलग वेग से गिरेगा, इसी बॉल को इसी हाइट के समकक्ष थोड़ा सा इधर घूम गया और यहां से छोड़ू तो क्या वो तेज गिरेगा या समान वेग से गिरेगा? ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे अपने स्थितिज ऊर्जा में कि किसी वस्तु के स्थिति के कारण जो ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा, और किसी वस्तु के गति के कारण, चलने के कारण जो ऊर्जा है वो गतिज ऊर्जा। ये दोनों चीज हम ऊर्जा के रूप में डिस्कस करने वाले हैं। फिर इसके बाद एक बारी आती है ऊर्जा का रूपांतरण, रूप का अंतरण।
प्रारूप का चेंज होना। कैसे भाई? तो एक सिंपल सी बात है, ये एक कार्ड जैसे आपको दिख रहा है, ये कार्ड जब यहां पर है तो इसकी स्थिति के कारण एक ऊर्जा है, लेकिन ये कार्ड नीचे की तरफ गिरने लगी तो पता चल रहा है उसकी जो स्थितिज ऊर्जा है वो कम होने लगी और बदलने लगी वो गतिज ऊर्जा में। मतलब एक चीज है कि ऊर्जा का रूप हम बदल सकते हैं, स्थितिज से गतिज, गतिज से स्थितिज। ये अगर नीचे से ऊपर की तरफ ये कार्ड चल के जाएगी, इसका मतलब क्या, इसकी गतिज ऊर्जा स्थितिज के रूप में परिवर्तित हो रही है, और ऊपर से नीचे आ रही है तो मतलब उसके पास स्थितिज ऊर्जा है, अब वो स्थितिज ऊर्जा ही उसको गति प्रदान कर रही है। तो ये ऊर्जा का रूपांतरण कैसे होगा, किस तरीके से ऊर्जा एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जाएगी, हम यहां पे फिर से एक चीज बात करेंगे कि हम इसमें मैकेनिकल Energy की डिस्कशन करेंगे। अकॉर्डिंग टू सिलेबस हमें मैकेनिकल Energy डिस्कस करनी है इसके अंदर। आगे बात करेंगे कि क्या यह ऊर्जा संरक्षित है, क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि जितना यहां पर इस कार्ड के पास में गतिज ऊर्जा थी, या यूं कहूं potential energy, जो स्थितिज ऊर्जा थी इस पोजीशन पे इस ऑब्जेक्ट के अंदर, क्या उसके बराबर की ही इसको गतिज ऊर्जा मिली जब ये चलने लगा, या कुछ चेंज हो गया भाई, पता चले यहां पे स्थितिज ऊर्जा खूब सारी थी और गति जब कर रहा था तो उसके पास ऊर्जा कम हो गई, ऐसा कुछ होगा क्या? या ऐसा होगा कि जितनी स्थितिज ऊर्जा उसी के बराबर गतिज ऊर्जा, ठीक है, ये क्या होगा, किस तरीके से होगा, इसकी डिस्कशन करेंगे। चूंकि यहां पे एक वर्ड आया है हमारे पास, संरक्षण। तो संरक्षण का मतलब क्या होता है भाई, कि उस ऊर्जा को, उस ऊर्जा को अगर आप समझेंगे तो भाई वो संरक्षित रह रही है, यानी वो हमेशा ही कंजर्व रह रही है, जितनी यहां पर होगी उतनी ही नीचे की तरफ गति करते हुए भी मिलेगी, मतलब परिवर्तित नहीं होगी, कुछ ऐसा नहीं होगा कुछ कमी रह जाए, यानी जितनी स्थिति होगी उसी के बराबर गतिज मिलेगी। या मैं किसी चीज को ऐसा पुश करके ऊपर ले जा रहा हूं तो जितनी मैंने गतिज ऊर्जा दी है उसी के कारण उसमें स्थितिज ऊर्जा आएगी, यानी वो संरक्षित है, बर्बाद नहीं हुई कहीं ऊर्जा, वो पूरी की पूरी रूपांतरित होगी। इसी को कहते हैं ऊर्जा संरक्षण का नियम, कि भाई ऊर्जा को ना तो बना सकते हैं ना ही हम नष्ट कर सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं भाई, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में सिर्फ और सिर्फ रूपांतरित कर सकते, चेंज कर सकते और कुछ भी। ठीक है, आगे बात करेंगे। अब ये तो बात हो गई सब कुछ ऊर्जा की और ऊर्जा के द्वारा किए गए कार्य की, लेकिन हम ऐसा पाते हैं ना कि कुछ मशीनरीज या कुछ लोग जल्दी कार्य को खत्म कर देते हैं, कुछ लोग उसी कार्य को बहुत देर में खत्म करते हैं। तो आखिर ये है क्या, कोई भाई जल्दी खत्म कर रहा है, कोई देर तक खत्म कर रहा है, आखिर क्या परिवर्तन है? तो इसी चीज को कहते हैं हम कार्य करने की दर। अब जल्दी खत्म करना, बाद में खत्म करना, ये क्या तय करता है? रेट तय करता है कि वो किस रेट से तय कर रहा है भाई, अपने कार्य को किस रेट से खत्म कर रहा है। इसी चीज को हम कहते हैं दर।
जैसे ही समय से उसको कंपेयर करेंगे, समय से उस नंबर को विभाजित कर देंगे तो ये निकल जाता है दर। और ये दर किसका? तो कार्य करने का दर, कि आप किस रेट से कार्य को कर रहे हैं, इसका दर। इसको हम कहते हैं अल्टीमेटली शक्ति। ये जो टर्म है इसको हम क्या कहते हैं भाई? इसको हम कहते हैं शक्ति। ये जनरली कार्य, ऊर्जा और शक्ति, इस चैप्टर का जो थोड़ा पुराना नाम है वह है कार्य, ऊर्जा और शक्ति, लेकिन बाद में ये हो गया सिंपली क्या? कार्य तथा ऊर्जा, क्योंकि कार्य करने की दर को ही हम कह रहे थे शक्ति, इसीलिए इस टर्म को हटाया गया। बट स्टिल ये समझ में आता है भाई। आगे बात करते हैं हम, अगला जो इसके अंदर आएगा टॉपिक हमें पढ़ने में वो आएगा व्यवसायिक मात्रक, किसका? ऊर्जा का। अब हमारे घर में जो बिजली का बिल आता है वो कमर्शियल यूनिट्स में आता है भाई, यूनिट में आता है कि 10 यूनिट बिजली खत्म हुई है या 50 यूनिट बिजली खपत हुई है, तो ये यूनिट क्या है, आखिर वो एक यूनिट की क्या कीमत है, क्या वैल्यू है, कितनी ऊर्जा कहूं मैं, एक यूनिट मैंने बिजली खपत करी तो कितनी ऊर्जा मैंने यूटिलाइज करी। तो ये अलग-अलग तरीके के सभी जो ऊर्जा के यूनिट्स है उन सबको हटा करके हम कमर्शियल यूनिट्स की बात करेंगे। ये कंप्लीट करने के बाद कमर्शियल यूनिट तक जब आप पहुंचेंगे, आप खुद भी अपने घर में यूज होने वाले जो अप्लायंसेस हैं उससे कैलकुलेट कर सकते हैं कि भाई इतने वॉट का मैं शक्ति की इकाई है वॉट, इतने वॉट का मैं ये अप्लायंसेस लेकर के आया हूं, इतने घंटे चलाऊंगा तो भाई इतना यूनिट बिजली का बिल आना चाहिए। तो हम बड़ा इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अब अपन भ्रम में नहीं रहेंगे कि भाई ये ऐसा नहीं होता है, ऐसा होता है, है ना, इस बार इलेक्ट्रिसिटी का बिल ज्यादा है, इस बार कम आया, ये सब बहुत सारी चीजें चलती, ये सब कुछ सीख जाएंगे अब, बहुत आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगे। हम अपने ही घर से सबसे पहले इसका प्रयोग करेंगे और सब कुछ सीख जाएंगे। तो इतना सब कुछ होने वाला है हमारे इस चैप्टर के अंदर। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा, बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है, क्योंकि यह हमारे से, हमारे आसपास हो रही घटनाक्रम से जुड़ा हुआ है, हमसे जुड़ा हुआ है, तो बड़ा ही मजा आने वाला भाई। तो हम जरूर बनेंगे इस सेशन में इसके हर एक टॉपिक के साथ में। अभी के लिए इस जगह पे आप अपने बाकी के कोर्स कंटेंट्स को भी सर्च कर सकते हैं। आप अपने सर्च बॉक्स में लिखेंगे magnet brains डॉट कॉम, आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होता है जहां पर आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं, क्योंकि यही है India's number one hundred percent free online educational platform, जहां पर आप cbse इंग्लिश मीडियम से हो, cbse Hindi Medium से हो, spoken English, NTSE, Olympiad, IIT, JEE, NEET, CAIIB, JAIIB, इन सब की तैयारी में से किसी भी चीज की तैयारी कर रहे हो आप, टैप कीजिए, आपको आपका course content easily systematic order मिल जाता है। जैसे कि आप cbse Hindi Medium से आपने टैप किया, आपकी देखिए सभी क्लासेस ओपन होती हैं। क्लास को टैप कीजिए, आपके सभी सब्जेक्ट ओपन होते हैं। एंड आप अपने सब्जेक्ट को जैसे ही टैप करते हैं आपके सभी चैप्टर्स ओपन हो जाते हैं।
जहां पे उस चैप्टर के फोल्डर के अंदर ही उस चैप्टर से रिलेटेड उसके concept videos, one shot revision, numericals, ncert exercise, ncert solution, MCQs, previous year questions और भी बहुत कुछ देखने को मिल जाता है भाई। आप बस टैप कीजिए, आपका वीडियो कुछ इस प्रकार से प्ले हो जाता है, जिसको कहीं पर भी आप पॉज कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं और सबसे अच्छी बात, यहीं से नेक्स्ट वीडियो करके आप अपने अगले वीडियो पर जा सकते हैं, मतलब भटकने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो अभी के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए भाई, क्योंकि Magnet Brains hindi लेकर के आया है free education from class 6 to 12th, quality content and experience teachers के साथ में। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में टॉपिक्स के साथ। Thanks for watching.